इस फर्जबर करेंगे, और वो है कि आप कहां तक किस हद तक, किस आयान तक आपकी छुरावों का वारचिय करन करेंगे, कमर्शिलाइजेशन करेंगे, एक चिंता जनक रिपोर्ट आई है, स्थापिच संस्ता द्वारा, जो अपनी जाच दिस्यत के लिए जानी मानी है, सेंटर्फोर्ट मीडिया स्टैइज, एक सुदंत्र संस्ता है, उन्होंने ये अनुमान लगाया है, कि लगवग साथ हजार करोड रूपेर इस चुनाव है, जो भी खत्म हुआ है, यह हुआ है, यह अपने आप में का समस्ता हो, यह आखड़ा अपने आप में, अलद, अकि जिन्ता का विश्य है, और अब यह आपके समक्षित रखना चाहते हैं और देश के समक्षित ठाना चाहते हैं, इससे भी ज्यादा अचिन्ता जवएक बिंदू है, कि इस साथ हजार करोड में से, लगवग आधा, 45 प्रटिशन, 27,000 करोड सिर्फ एक पार्टी ने व्याय कि एक पार्टी, संतारूर पार्टी ने 55 प्रटिशन इसका, यानि लगवग 27,000 करोड व्याय किया, तीसरा मिंदू के बागी सब पार्टिशन कोई निकट दूसरे स्थान पे नहीं थी, दूर थी, बहुत दूर थी, 15 प्रटिशन, 12 प्रटिशन, 20 प्रटिशन कित्या थी, और आपको एक तुल्नापगरुप से एक संदर्ब देने के लिए, ये बनाना अखशिट है कि 27,000 करोड भारत के सिक्षा के बजट का 30 प्रटिशन हिस्ता होता है, यानि पूरे भारत देश का सिक्षा का बजट इससे पी दूरा होता है, उसका एक पिहाई, बीजेपी ने इस चुलाब में व्याई किया, उसका 40 या 43 प्रटिशन होता है, या हमारी स्वास्त के बजट, यानि आदे से थोड़ा कम स्वास्त के अगिल भारत के बजट का व्याई, बीजेपी ने चुलाब में किया 27,000 करोड, भारत के रक्षा बजट का 10 प्रटिशन है 27,000 करोड, भारत की व्याई की सबसे बड़ी निर्मान की जो स्कीम है, मन रहेगा, उसका 45 प्रटिशन है, परसेंटेश है ये 27,000 करोड, और नमामी गंगा पूरे पाँच पिछले वर्षों में, यानि 14 से 19 के दोरा, मोरी सरकार के पूरे नमामी गंगा के प्रोजेक्ट में 24,000 करोड रेकिया सरकार में, पूरे नमामी गंगा पूरे नमामी गंगा पिर गंगा लगबग 1000 किलोमेटर लंगी है और इस बार चुनाम में 27,000 करोड इसका साथवा बिल्दू अगर आप देखें वो भी रोचक है के 1998 और 2019 के बीचे, यानि लगबग 21 बर्षों में, ये करीब करीब 6-7 गुणा बढ़ गया है अखिल भाग के अस्तर पे, पूरा अगया है, 10,000 करोड थोड़ा कम और अब 7,000 करोड ये सब आकड़े उस कड़ी पे दिये गए, ये मुद्दा सिरब आगरों का नहीं है, ये मुद्दा एक संतर जमीन का, और आप संतर जमीन का मतलब समचनें सिरब लेवल प्लेइफिल से नहीं, संतर जमीन का मतलब होता है कि without a level playing field, you cannot have fair, independent, objective, non-partisal elections. And if you cannot have fair level playing field elections, then you cannot have democracy. And if you can't have democracy, you cannot have VC structure, the Indian constitution. क्योंकि ये भारत के सप्विधान के मूल धाचे का एक अभी नांग है, और कहींने कहीं ये इस संतर जमीन level playing field को विक्रित करता है. अगर आप voter के हिसाब से, यानि कितने voter होते हैं, एक सलसदियर, और स्पिल सिरब, उसका एक नया आयाम में, तो ये बड़ा चौकाने वारा पिजर आता है कि 60,000 करोड के आखड़े को अगर आप voter इतने हैं भारत में सामोई गरूप से, उतने लागों करणों को से डिवाइड करें, गरेंद में, तो सौ करोड प्रती पार्लमेंट्री कॉस्टिवेंसी संसुदियर पिजर का चौकाने वारा आखड़ा आता है, और सौ करोड में से 45 प्रतिशन एक पार्टी ने एक उस्टिवें किया है, यानि लगवग 45 करोड पिजर की ने प्रती संसिदीर शेत्र के विशहनी किया है, हम इसका जयन कर सकते हैं, हम आपको कह सकते हैं कि भाज़पाने की चुनावी नीतियों पनाई है कि पैसे पैको, हम यह भी कह सकते हैं कि धनबल का एक चुनावी हल लिका रहा है भाज़पाने, कि बाज़पा के लिए जनता बड़ी है नहीं है, इसके संदे हो सकता है कि जनता बड़ी होया नहों भाईया, लेकिन the whole thing is कि सबसे बड़ा रुपया. Therefore, the only strategy appears to be money, money and more. It is vital to correct this excessive commercialization of the Indian electrical process because it creates distortion and skews a supposedly level playing people and completely erodes democracy at the base. Democracy after all is part of our basic structure is based on free and fair elections. Free and fair elections are based on level playing field. Level playing field is based on broadly equal opportunity for all parties. If whether Rubin party or other parties are able to spend almost like 45% and probably going up to 50% in the future, of the humongous amounts spent with electoral strategy and electionary, that means that the electoral verdict is influenced by money power, not by mandate power, not by grassroots power, not by mandate of the people. And that is bad today, it is the media green power, tomorrow for any other party. It is not a question of party, it is bad for democracy itself. Yes, money must play a role in logistics, in resources, but it cannot be a decisive factor. And if we are in a situation where 60,000 crores, 60,000 crores, 30% of India's education budget, 43% of India's health budget, 10% of India's defense budget, 45% of India's Mandrega budget is spent on electionary, then it can never be good for Indian democracy, the world's largest democracy. It can indeed never be good for any democracy. And when these figures have humongously increased five to six times for the country as a whole, are we going to increase another five times in the next election in 2024? We have now reached 60,000 crores. And are we going to have a hiatus, and what is going to happen to the level playing field, if we have a hiatus between the ruling party spending 45% of that 60,000 crores, versus the second party spending roughly between 15 and 20% at the most, and others spending 10, 11, 7, 8%. I will end also by reminding you that various wrong schemes, illegal schemes, motivated schemes, which we have not hesitated to criticize before you, when they were brought, I am not saying it not. We have criticized it from this podium in front of you many times, have contributed to this completely skewed, imbalanced approach to money power and elections. One of them is electoral bonds. They have certainly played a negative and an important role in this distortion. We have given you the details and condemned the opaque electoral bond system. We would therefore conclude by demanding firstly an explanation from the BAP as to the sources of this humongous amount of 45,000 crores, I am sorry, 27,000 crores, 45%, I am sorry, 27,000 crores, 45%, I am sorry, 27,000 crores, 45%, No.2. Younger,加iel and confetti, The Signature of A Bapakakas The Having mentioned तीसरा, क्या बहुत अधिक मात्रा में इसका हिस्सा कि नए इलेक्टिरल बॉन्ड के विशे से नहीं आया है, जरीज नहीं आया है और भविश्य में इतना ज्यादा और द्योगी करण, commercialization, industrialization of elections, monetization of elections किया जाएगा तो उसके विशे में सरकार क्या करना चाहिए, सतारूम पार्टी क्या करना चाहिए तो उसके विशे में उभी एक white paper ने, white shwet patr में और नहीं तुर्देश को अप्ड़ घाए तो नहीं तुर्देश को अप्ड़ क्या है यह इसे बिद्धिन द्योंगी तो उस्पना प्रटी इसंगी तो भॉस्टे में आया है प्रफेप मेन Kंछ धर प्रफेश्ट फटेशिरेख पिर य। आपको प्रफेश्टन अर्विक रदेश्ट अर्णेश्य पर उग्युक्षाइजन प्रफिरकता है। and the second figure, also not provided by Lee, but by that same independent institution which I am barely quoting, is 45% of the entire figure of the entire Indian elections by one party, the Rural Party. Now, if you are not alarmed by the meaning of this political democracy, then I think you will be a very small minority. Everybody should be alarmed who has a local country in their lives. Number three, perhaps you forgot the third point I made, that the distance between the single largest 45% spender and the next is more than 30% or 25%. So, you are comparing incomparables. Nobody is suggesting that elections are fought for free. Nobody is suggesting that elections are fought for love, fresh air. But certainly, the hiatus, the skewed, the biased flow of money to one political party should be a matter of concern for the future of democracy. And lastly, all that we are asking is a disclosure of the details. Certainly, if the party in power will disclose the details, every other party will be obliged to answer your question. You have to disclose details. You have to disclose details. You have to disclose details. That guy who disclose details are $27,000 crores. That is the returner. So, this report is the returner. I am talking about the report. This report is about 60,000 crores. The returner is $37,000 crores. The returner is $27,000 crores. Do not disclose. So, you are saying the report. लेकिन आप ये प्रश्ट पहले हुं से पूछे जिलों ने पेटाने पदिशते एक पार्टी ने किया, ये मेरा मुन बुका आपको मैं आश्रस करता हूँ, कि अगर इस रिपोर्ट के विशह में आपको 70 पार्टी अगर कराएगी तो उससे ज्यादा बीनियर में आपका पु सब्सक्राइब करते हैं, ये सवाल दूसरे हुशे से है, तेलंगाना में आपके 12 विशाइगों ने 14 चॉइंस रहे हैं, नहीं राज्यों में इन फार्टी के खवरे हैं, क्या लगा इपी रावलगाने की विश्टन ने ले रहे हैं, या आठेक्स पत्पो लेकर के कर्शू अजिल के वेशे ऐसा हो रहा है, या वागा ही में क्या लुखानी जी करें हैं? परचेस और इसके हमारे आपके पास में पत्तिय हैं हमारे कलंगारा प्रदेश के सरी ने किये हैं तो बात सही है ये दुखर पसंद है दुर्बागे को रहा है लेकिर ये वही तुद्दा उठाता है कि इतना नंगा नाच कमर्शलाइजेशन जग होगा तो उसका एक और दु नंगारा पर जो हुआ है ये बैसे कि दुखर नाच से हुआ है और इसको हम भॉस्दा करते हैं लेकिन ये सच्चाई उस प्रदेश में नई शैलिक वहां की सफ्टारूप सरकावर भुत्वरती लाएं है ये दुर्बाद है कि अभी नहीं अग्रावर्श से पहले से कि प् अभरावर जी नहीं आफिले वार है नहीं आखिली वार है आखिली वार हो जी ःखकावि वोनी जी ने जो भी सिंबल का इस्तमाल किया, मैंने समस्ता कि कोई उसको कोई धार्विक सिंबल समस्ता है, किसी प्रभाद से कोई धुष्प्रभाद का सिंबल समस्ता है, कोई सामा जी नसंतुलब करदा करने वारा सिंबल समस्ता है, अगर किसी ने गौरब दिखाया है, जि तो यह भी दाजों के शेवा करता है। मैं इस समस्ता के इसको इस तॉमिन इन थीगा पराई पार्द दिखा नहीं आप शेख करते है। हाँ, उन्हाने को धर्मिक अरसरेशुटा का सिम्बल दिखाया होता। उन्हाने को यह आप शेख करते हैं। तो समाजिक शेख करते हैं। मैं इस समस्ता को बनाता है।